इस बोक्स है अपने पास इसके अंदर आइस बढ़ा हुआ है ठीक है इस वोल का जो थिकनास है यह अपने को देरका है यहां पर पानी है पानी का टमपरेश्य कीतना है 20 degree centigrade है और आइस 0 degree centigrade है तो हीट पानी से आइस को मिलेगा तो हीट को मिलेगा तो हीट की होगा मेल्ट होगा तो मेल्ट होगा तक किस rate मेल्ट होगा यानि M by T क्या है यह अपने से पूचा यह अपना प्रस्चन है तो यहां पर पर देखते हैं किसमें काम आ रहा है इसको मिल्ट करने में काम आ रहा है यानि ml इसमें काम आ रहा है यहां पर मैं पूट करता हूं क्योंकि जिएकर ml divided by m यह latent heat है इसको capital L लिख देते हैं into time is equal to ka delta t by n आ जाएगा अपने को m by t find करना है तो m by t is equal to क्या आ जाएगा ka delta t divided by length into latent heat तो value put करो k कितना दे रहा है k 0.06 एरिया कितना एरिया अपने पास है 2400 into 10 की पावर minus 4 into change in temperature change in temperature 20 minus 0 20 आ जाएगा divided by length कितना है 2 into 10 की पावर minus 3 और latent heat of fusion 3.4 into 10 की पावर 5 इसको solve करेंगे तो यह अपने पास answer आएगा कुछ 42.35 into 10 की पावर minus 5 यह जाएगा केजी पर सेकंड केजी पर सेकंड में यह answer आएगा यह आपका mass per unit time यह इतना mass आपका पर सेकंड में क्या हो रहा है आई इस का water में convert हो रहा है यह अपना अंसरा देगा लेकिन अगर पर hour की बात करें तो पर hour के लिए आप क्या करो इस पूरी term को इस पूरी term को किसे multiply कर देंगे पर hour पर hour का मतलब क्या करेंगे 1.5 1.5 kg per second kg per hour kg per hour mass convert होगा किसमें water के अंदर है